आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं yes bank के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स के बारे में। अभी कुछ ही मिनट पहले yes bank ने अपने क्वार्टरली रिजल्ट्स को अनाउंस कर दिया है, तो चलिए देखते हैं इस बार कंपनी ने कैसा प्रदर्शन किया है। रिजल्ट्स देखने से पहले मैं आपको ये क्लियर कर देता हूं कि जो भी फिगर्स दी गई हैं वो सभी रुपीज़ इन लैक्स में दी गई हैं, लेकिन हम इन्हें लैक्स में नहीं करोड़ में कन्वर्ट करके बात करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कंपनी की टोटल इनकम यानी रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस। तो पिछले साल कंपनी की इनकम जहां 5,430 करोड़ रुपए थी, वो इस साल बढ़कर छः हज़ार तीन सौ चौरानवे करोड़ रुपए हो गई, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे 5,916 करोड़ रुपए से बढ़कर ये छः हज़ार तीन सौ चौरानवे करोड़ रुपए हो गई। कंपनी की इनकम के बाद देख लेते हैं एक्सपेंसेस, यानी कंपनी ने इस बार खर्च कितना किया है। तो पिछले साल जहां इनका खर्च चार हज़ार सात सौ बावन करोड़ रुपए था, वो इस साल बढ़कर पाँच हज़ार छः सौ तीन करोड़ रुपए हो गया है, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे पाँच हज़ार तीन सौ छब्बीस करोड़ रुपए से बढ़कर ये पाँच हज़ार छः सौ तीन करोड़ रुपए हो गया है। तो yes bank की जिस तरह से इनकम बढ़ी है, उसी तरह से खर्चे भी हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। अब इनकम में से एक्सपेंसेस को माइनस करते हैं तो हमें मिलेगा प्रॉफिट। तो देख लेते हैं इस बार कंपनी ने कितना प्रॉफिट जनरेट किया है। अब इनकम में से एक्सपेंसेस को माइनस करते हैं तो हमें मिलेगा प्रॉफिट। तो देख लेते हैं इस बार कंपनी ने कितना प्रॉफिट जनरेट किया है। तो पिछले साल कंपनी का प्रॉफिट जहां 225 करोड़ रुपए था, वो इस साल कम होकर एक सौ बावन करोड़ रुपए हो गया है, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे 310 करोड़ रुपए से कम होकर एक सौ बावन करोड़ रुपए हो गया है। YES BANK के profit year on year basis पे तो डाउन देखने को मिल ही रहे हैं, साथ ही साथ क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे इसमें लगभग 50% की गिरावट देखने को मिल रही है। अब प्रॉफिट के बेसिस पे तो YES BANK की परफॉर्मेंस बिल्कुल निराशाजनक देखने को मिल रही है। अब देख लेते हैं इनके प्रोविजंस और ग्रॉस एनपीए। प्रोविजंस बैंक के लिए बेसिकली वो पैसा होता है जो उन्हें लगता है कि अब ये वापस नहीं आने वाला है। पिछले साल जहां YES BANK के प्रोविजंस 377 करोड़ रुपए के थे, वो इस साल बढ़कर पाँच सौ बयासी करोड़ रुपए के हो गए हैं, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए से बढ़कर ये पाँच सौ बयासी करोड़ रुपए हो गए हैं। तो प्रोविजंस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो बढ़त देखने को मिल ही रही है, लेकिन क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे इसमें बहुत ज़्यादा जंप देखने को मिल रही है। अब चेक कर लेते हैं एनपीएस। तो पिछले साल ग्रॉस एनपीए जहां 14.97% थे, वो इस साल कम होकर 12.89% हो गए हैं, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे 13.45% से कम होकर ये 12.89% हो गए हैं। ग्रॉस एनपीए को चाहे आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर कीजिए या क्वार्टरली बेसिस पे कंपेयर कीजिए, दोनों में ही गिरावट देखने को मिल रही है, जो कि एक पॉजिटिव पॉइंट है। ओवरऑल अगर रिजल्ट्स का कंक्लूजन देखें तो YES BANK के प्रॉफिट डाउन देखने को मिला है, जबकि इनके प्रोविजंस बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं और दोनों ही नेगेटिव पॉइंट हैं। एक पॉजिटिव पॉइंट आप कंसीडर कर सकते हैं कि इनके ग्रॉस एनपीएस कम हो रहे हैं, लेकिन जब तक ये 10% के नीचे नहीं आते हैं तब तक इसमें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना सही नहीं होगा। अब देख लेते हैं YES BANK के ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर। तो पिछले साल जहां इनके ईपीएस 0.09 थे, वो इस साल कम होकर 0.06 हो गए हैं, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे 0.12 से कम होकर ये 0.06 हो गए हैं। तो ये हमने देखा YES BANK के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।